मैं जब सेल्स कॉल करता था शुरू में तो मैं एक बहुत अच्छा तरीका अपनाता था, आपको बताता हूँ। अगर ये तीनों चीज़ों में मेरा यस आता था, उसके बाद मैं मीटिंग शुरू करता था। उसे ये पूछो, सर अगर पेमेंट का प्रॉब्लम अभी आपका सॉल्व हो जाए तो क्या आप अभी डिसीजन ले सकते हैं? क्योंकि आप अपना 45 मिनट या एक घंटा देने वाले हो तो आपको लास्ट में क्या चाहिए? आइदर यस और नो। मैं जब सेल्स कॉल करता था शुरू में तो मैं एक बहुत अच्छा तरीका अपनाता था, आपको बताता हूँ। जब मानो मुझे किसी अपॉइंटमेंट में जाना है तो मैं जब मीटिंग की शुरुआत करता था, दो तीन चीज़ें मैं उनसे बोल देता था। सर देखिए, हम मीटिंग की शुरुआत करेंगे तो सर मैं मेरा फ़ोन बंद कर रहा हूँ, आप भी अपना मोबाइल ऑफ़ कर लीजिए एक घंटे के लिए। अगर वो मोबाइल ऑफ़ करने को तैयार नहीं है, वहीं से खड़ा हो जाओ, सॉरी सर फिर मैं आपके साथ डिस्कशन नहीं कर सकता। पहला। दूसरा, सर हम ये मीटिंग जो है वो कम से कम 45 मिनट्स तक चलाएंगे। सर आपके पास एक घंटे का टाइम है? बोले नहीं यार एक घंटे का नहीं है, 20 मिनट का है। सर नहीं सर, फिर तब बताइए जब एक घंटे का टाइम है, खड़े हो जाओ, मत मीटिंग करो। तीसरा, <clears throat> sir मैं आपको पूरा का पूरा बिजनेस प्रोसेस समझाऊंगा, सारी चीज़ समझाऊंगा, फाइनली आपको डिसीजन लेना रहेगा और वो डिसीजन दो में ही होगा, आइदर यस और नो। क्या आप डिसीजन ले सकते हैं? अगर वो बोलता है कि नहीं मुझे मेरे पापा को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, मुझे भाई से पूछना पड़ेगा, मुझे मेरी वाइफ से पूछना पड़ेगा, सर नहीं सर, फिर आप अपनी वाइफ को या अपने फादर को या फिर आप जिनसे पूछने वाले हैं उनको लेकर बैठिए, तब मीटिंग करें। क्लियर? अगर ये तीनों चीज़ों में मेरा यस आता था, उसके बाद मैं मीटिंग शुरू करता था और लास्ट में पूरी मीटिंग कंप्लीट होने के बाद मैं उसको फिर से यही चीज़ दिखाता था, सर हमने जैसा डिस्कशन किया था कि मैं आपको पूरा 45 मिनट में पूरा प्रेजेंटेशन दूंगा और आपको एक डिसीजन लेना रहेगा यस में और नो में। सर अगर आप यस करते हैं तो आपको ये बेनिफिट है, ये 1 2 3 4 ऐसे 5 बेनिफिट गिना देता था, और अगर नो करते हैं तो आपका जो पैसा है वो बचता है। सर पेपर उनके साथ घुमाता, सर दो में से आपको एक डिसीजन लेना, जैसे मैंने शुरू में ही कहा था। तो अगर हाँ आया, सर अगर आपका डिसीजन यस है तो चेकबुक निकालिए, चेक बनाइए और शुरू करते हैं। डिसीजन ना है तो यहीं से मीटिंग खत्म करते हैं। अगर हाँ बोलता है तो चेक आया, बोलता है नहीं अभी नहीं करना, ठीक है सर कोई दिक्कत नहीं है, खाली मुझे आप दो कारण बता सकते हैं जिस कारण से आप अभी ये प्रपोजल को रिजेक्ट कर रहे हैं, कोई दो कारण बता सकते हैं? बोलते हैं हाँ सर, एक पेमेंट का इशू है, दूसरा डिसीजन का इशू है। ठीक है, मानो सर ये दोनों प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाए तो क्या आप डिसीजन ले सकते हैं? बोले हाँ। तो सर किससे पूछना है आपको? फादर से। ठीक है सर, फादर के साथ एक मीटिंग कर लेंगे अगर उसका डिसीजन का प्रॉब्लम। बोले सर हाँ पेमेंट का इशू है, सॉल्व हो जाए तो मैं अभी डिसीजन ले सकता। उससे ये पूछो सर अगर पेमेंट का प्रॉब्लम अभी आपका सॉल्व हो जाए तो क्या आप अभी डिसीजन ले सकते हैं? बोले हाँ। फिर पूछो बताइए सर क्या पेमेंट की प्रॉब्लम, पैसे आपके पास नहीं है कि पूरे नहीं है, आपके पास थोड़े नहीं है या पूरे नहीं है? बोले पूरे नहीं है। कोई बात नहीं सर, एक टोकन से शुरू करते हैं और पेमेंट आप कर दीजिएगा। पूरे नहीं है सर, एक काम करते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट पेपर निकालते हैं, आप साइन करो, आपका पेमेंट जैसे जैसे आएगा वैसे वैसे आप पेमेंट करते रहेंगे, शुरू करते हैं, आपका डील क्लोज।
ऐसे में सर ये फॉलोअप्स वगैरह के ज़्यादा चांस इसमें है भी नहीं।
देखो मैं वही बोलता हूँ, फॉलोअप फॉलोअप है या बाकी सब चीज़ें हैं ना, ये पता है किसके लिए होता है? न्यू कमर्स के लिए होती है, जो आज आया है सेल्स में। एक्सपीरियंस लोगों के लिए फॉलोअप नहीं होता है, उसकी बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाता है इसको दोबारा मुझे मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। मुझे जब अगर यहाँ पर कोई बंदा बोलता है, मैं जब बोलता हूँ कि सर डिसीजन लेना है आपको आइदर यस और नो में, आ, नहीं सर मैं अभी डिसीजन नहीं ले सकता, मैं आपको सोच के बताता हूँ, खड़े हो जाओ, वो आपका राइट प्रॉस्पेक्ट नहीं है, वो आपका राइट प्रॉस्पेक्ट नहीं है। Don't waste your time energy, क्योंकि आप अपना 45 मिनट या एक घंटा देने वाले हो तो आपको लास्ट में क्या चाहिए? आइदर यस और नो। यस हो तो पैसा चाहिए, ना हो तो पाँच रेफरेंस ले लो, कोई बात नहीं सर, आपको अभी ये चीज़ नहीं करनी है ना, आप मुझे पाँच लोगों के ऐसे नाम बताइए जिनको ये प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट है और हम उनसे बात कर सकते हैं। That's it, close करो, राइट। अब इन सब चीज़ों के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पता है क्या है? वो है आपका एटीट्यूड है। और एटीट्यूड का मतलब ये है सर कि आप अपनी प्रोडक्ट से कन्विंस हो, क्योंकि ये भाषा आप तभी बोल सकते हो जब आप अपनी प्रोडक्ट को लेके श्योर हो कि हंड्रेड परसेंट मैं मेरी प्रोडक्ट को लेके श्योर हूँ।